Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in U A E, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, आप लोगों में से बहुत लोग पूछ रहे हैं कि कोरोना का क्या अपडेट है, यूएई आना है क्या, कोरोना के कारण नए कुछ रूल्स आए हैं, इंडिया से आना है, पाकिस्तान से आना है, इन सारी जगहों से यूएई के लिए आना है या यूएई से आपको इंडिया जाना है, तो क्या नए रूल्स आए। तो आज इस वीडियो में इसी से रिलेटेड बात करेंगे। आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आपको पता चल सके। तो दोस्तों, जैसे कि कोरोना के केसेस कुछ ज़्यादा ही बढ़ते हुए लग रहे हैं इंडिया में, ऐसे न्यूज़ आ रहे हैं कि कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा डाउन हो गए थे कोरोना के केसेस, लेकिन एक नया वेरिएंट जो पाया गया है चाइना में, उसके बाद एक चाइना का ही वो वेरिएंट इंडिया में भी पाया गया है, ऐसे साइंटिस्ट लोग बोल रहे हैं। लेकिन अब बात कर लेते हैं ट्रैवल की। तो ट्रैवल के लिए सिर्फ इंडिया के तरफ से, इंडिया की जो डी जी सी ए है उनके तरफ से ये अपडेट आया है कि जो लोग भी इंटरनेशनल ट्रैवल करके आ रहे हैं उनमें से सिर्फ दो परसेंट लोगों का random R T P C R test हो सकता है। थर्मल स्क्रीनिंग से सबको गुजरना होगा। अगर वहाँ पे आप सिम्टोमेटिक होते हैं, यानी कि सिम्टम्स होते हैं, आपको फीवर वगैरह होती है, तो फिर आपको होम क्वारंटाइन का वहाँ पे परमिशन लेना होगा और आपको होम क्वारंटाइन में रहना होगा। अगर दो परसेंट लोगों का जिनका इंटरनेशनल ट्रैवल करके आ रहे हैं उनका अगर आर टी पी सी आर हो रहा है, वहां से अगर आप लोग पॉजिटिव होते हैं तो भी आपको क्वारंटाइन रहना होगा। यही छोटे बहुत नियम है। और ये बोला जा रहा है कि अच्छा होगा कि आप लोग वैक्सीनेटेड हो लीजिए, अनवैक्सीनेटेड हालत में आप लोग ट्रैवल ना करें तो ही बेहतर है। अगर अनवैक्सीनेटेड आप लोग ट्रैवल कर रहे हैं तो बेटर है आर टी पी सी आर की टेस्ट रिपोर्ट अपने पास रखिए। हालांकि बहुत सारे एयरलाइंस ने इसको रिलैक्स किया था आर टी पी सी आर को, अगर आप अनवैक्सीनेटेड भी हैं तो आर टी पी सी आर के बिना ट्रैवल कर सकते हैं कई देशों के लिए। लेकिन अब बोला जा रहा है, ये एडवाइस किया गया है, अभी भी मैंडेटरी नहीं है, ये एडवाइस किया जा रहा है अगर आप वैक्सीनेटेड हैं तो अपना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट साथ में रखिए। अगर आप अनवैक्सीनेटेड हैं तो बेटर है कि आप एक आर टी पी सी आर का टेस्ट रिपोर्ट अपने साथ में कैरी कीजिए ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो गाइज यही है एयर सुविधा का जो फॉर्म था, आपको पता है बीच में उसको रिलैक्स किया गया था कि एयर सुविधा का फॉर्म अब भरना नहीं है, लेकिन अभी बातचीत चल रही है कि क्या उसको फिर से मैंडेटरी किया जाए, अभी तक नहीं किया गया है। अब बात करें यूएई ट्रैवल का, तो यूएई ट्रैवल में कोई भी चेंजेस नहीं आए हैं, एज it is है। यहाँ पे कोरोना केसेस जो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं ऐसा भी कुछ भी नहीं है। हालांकि इंडिया ने एक और बोला है कि चाइना से, जापान से, अमेरिका से, यहाँ सब से जो कनेक्टिंग फ्लाइट्स है या डायरेक्ट फ्लाइट्स जो आ रही हैं वहाँ पे थोड़ी आर टी पी सी आर की जो परसेंटेज जो है टेस्ट करने की उसको बढ़ाया जाए और उनके जो वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है या फिर R T P C R test report है उसको अच्छे से चेक किया जाए। दो तीन देशों के लिए है।
U A E के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है अभी तक। अगर कोई भी अपडेट आता है यू ए ई से रिलेटेड तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी। तो गाइज बहुत लोग पूछ रहे थे इसलिए मैंने ये शेयर कर दिया कि आप लोग अगर आने वाले दिनों में दुबई या यू ए ई आ रहे हैं तो अभी तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे भी केसेस राइज हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है यू ए ई के अंदर। आप लोग बेफिक्र होके आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो गाइज I hope ये वीडियो आपको हेल्प हुई होगी। और भी कोई क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.